शेखा सुमन आखरी बिग बुलेचन लेकर घर के अंदर पहुचे हैं और उन्होंने स्टैन और प्रियंका के म्यूजिक वीडियो के लिए रैप भी तयार कर लिया है और ये रैप सुनकर आप भी काफी सर्प्राइज होंगे क्योंकि इसकी जो लाइने हैं वो एकदम मस्त हैं मैं बस्ती का छोकरा तू चलाक लोमड़ी पाठी करने का मोड़ हो तो प्लीज डॉन्ट कॉल मी चल दूर हट शेम ली तो ये जो है शेख सुमन ने रैप की लाइने बनाई है और ये गुन गुनाते हुए जो है नजर आए हैं मैं आपको बता दूं कि शेख सुमन सेट पर पहुंचे हैं और उन्होंने जो है कहा है कि आखरी उनका बिक बुलेटन होगा बिक बुलेटन करके जब वो आये थे बाहर तब उन्होंने एक ट्वीट किया था कि उनके जाने के बाद जो है वो होगा एक बड़ा एलिमिनेशन तो बड़े एलिमिनेशन का आगाज जो है उन्होंने पहले ही कर दिया था और बताया था कि एक बड़ा elimination जो है घर के अंदर होने वाला है उसके लिए आज audience घर के अंदर जा रही है जैसा कि मैंने आपको बताया कि audience select करेगी कि इन में से सबसे कम popular जो है वो कौन है तो एक बात तो होता है कि हमें finale में मिलेंगे top 5 ही और एक जो कम popular है जो deserve नहीं करता popular नहीं कहूंगी मैं non deserving कहूंगी जो इन में से सबसे कम deserve करता है यह सभी deserving है इसलिए top 6 में पहुँचे हैं लेकिन इन में से सबसे कम किसे जनता कह रही है वो बाहर हो जाएगा तो वो मैं आपको पहली बता चुकी हूँ तो अब यह शेखर सुमन जो है गह के अंदर पहुचे है और Stan और Priyanka के music video के लिए उन्होंने lyrics तक तयार कर लिए और जिस तरीके सुन का sense of humor है और यह lyrics सुन कर जो है Stan काफी surprise है और मैं आपको बता दूं कि अगर इसी line पर गाना बना कि मैं बस्ती का छोकरा तू चलाक लो मड़ी पार्टी करने का mood हो तो please don't call me दूर रह वो शेखरी तो इसी line पर कुछ है और अगर ऐसा ही rap बनता है Stan और Priyanka का बाहर जाकर क्योंकि उनसे एक सवाल पूछा गया था घर के अंदर जटपट सवाल में कि इन में से किसी एक को कास करना हो तो कौन होगा तो Stan ने Priyanka का नाम लिया था तो अब अगर इसी line पर कोई rap बनता है तो मुझे लगता है कि वाकई में वो लोगों को बेहत पसंद आएगा जो